दोस्तों, आपके मन में तो ये ज़रूर आता होगा कि स्टैंड पंखा और छत पंखा में सबसे ज़्यादा हवा किसने देती है या फिर सबसे अच्छा क्वालिटी किस पंखे का है। अगर हम बात करें छत पंखा की तो छत पंखा भी बेस्ट है, क्योंकि अगर आपका घर छत का है तो ये छत पंखा बेस्ट। अगर हवा की बात करें तो स्टैंड पंखे के मुकाबले ये पंखा कम हवा देती है, क्योंकि ये आप जिस घर में लगाते हैं उस घर के हर कोना में हवा जाती है। किंतु अगर स्टैंड पंखा की बात करें तो ये ज़्यादा हवा देती है, परंतु सामने रहने पर 10 फीट तक हवा पहुँचा सकती है और आप चाहे कि 10 आदमी बैठकर हवा खाए तो नहीं हो सकता। स्टैंड पंखा हालाँकि यहाँ से वहाँ ले जा सकते हैं, किंतु छत पंखा में ऐसा नहीं होता है।
आइए हम ये जानते हैं कि पंखा कैसे चलता है। आपने कभी चुंबक को तो देखा ही होगा, आसानी से यहीं भी मिल जाता है। मोटर चुंबक में नॉर्थ पोल और साउथ पोल को भी जानते ही होंगे। बचपन में जब हम चुंबक के दो टुकड़ों को वापस में चिपकाते थे तो वापस में चिपकते थे, वहीं उनके विपरीत पोल वापस में एक दूसरे से दूर दूर भागते थे।
चुंबक दो प्रकार की होती है।
फर्स्ट प्राकृतिक चुंबक, दूसरी कृत्रिम चुंबक। प्राकृतिक चुंबक में ये तो आप सभी जानते होंगे नॉर्मल मैग्नेट होता है। कृत्रिम चुंबक में आपने कभी मैग्नेट क्रेन का नाम तो सुना ही होगा। इसमें जो मैग्नेट होती है वही कृत्रिम चुंबक है। ये कैसे होता है? फैराडे के नियम अनुसार।
एक दूसरे को तार में सटाएँगे तो पंखा चालू हो जाता है। मेहनत के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।